मकर संक्रांति के दिन गाय को चुपचाप खिला दें ये एक चीज़, सात पीढ़ी तक बैंक बैलेंस बढ़ता जाएगा। दोस्तों, हर साल पौष मास में सूर्य के मकर राशि में गोचर करने के दिन मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। इस बार माघ महीने में मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाएगा। हिंदू धर्म में मकर संक्रांति का पर्व बहुत ही महत्व है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस शुभ दिन पर पवित्र नदी सरोवर में स्नान और दान पुण्य करने से सभी मनोकामनाओं की पूर्ण होती है। मकर संक्रांति के दिन लोग धन, सुख, समृद्धि, सफलता और महालक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के उपाय करते हैं। आज हम आपको बताएँगे एक ऐसे उपाय जिसको मकर संक्रांति के दिन करने से आपका धन, सुख, समृद्धि, सफलता और महालक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहेगी। दोस्तों, इस साल सूर्यदेव 14 जनवरी की रात्रि आठ बजकर इक्कीस मिनट पर धनु राशि से निकलकर मकर संक्रांति में प्रवेश करेंगे और उदयातिथि के अनुसार मकर संक्रांति का पर्व 15 जनवरी 15 जनवरी दिन रविवार को मनाया जाएगा। हिंदू ग्रंथों, पुराणों और महाभारत में मकर संक्रांति का उल्लेख मिलता है, जिनके अनुसार ऋषि विश्वामित्र ने इस उत्सव को शुरू किया था। महाभारत में पांडवों के निर्वासन के दौरान मकर संक्रांति मनाई गई थी। दोस्तों, गाय को भूलकर भी मत खिलाना ये तीन चीजें। घर में आती है गरीबी, महालक्ष्मी छोड़ देती हैं साथ और हाथ। दोस्तों, अगर हिंदू धर्म की माने तो ऐसी मान्यता है कि गाय की सेवा बिना लालच के किया जाए तो घर में लक्ष्मी जी का वास होता है। गाय को मकर संक्रांति के दिन अपने घर की बनी हुई चीजें जरूर खिलानी चाहिए। गाय की सेवा करनी चाहिए। गाय को कभी भी मारना नहीं चाहिए और गाय को समय-समय पर उनका आशीर्वाद भी लेते रहना चाहिए। गौ माता अगर हमारे द्वार पर आ जाए तो उसे कभी भगाना नहीं चाहिए। गौ माता में 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है। दोस्तों, उसी प्रकार से महालक्ष्मी जी का वास गाय में माना जाता है। गाय की अगर सेवा निस्वार्थ भाव से किया जाए तो सफलताएँ कदम चूमती चली जाती है और मान सम्मान की प्राप्ति होती है। समाज में हो या फिर राजनीतिक क्षेत्रों में हो, बिजनेस व्यापार हो या फिर नौकरी हो, हर क्षेत्र में सफलता मिलती है और हर क्षेत्र में आपको कामयाबी मिलती है। गाय में सभी देवी देवताओं का वास होता है। गाय बहुत ही शुभ मानी जाती है। गाय को हम गौ माता मानते हैं। गाय गौ माता का रूप है। सभी दिव्य शक्तियां इसमें विराजमान रहती हैं। दोस्तों, इस बार मकर संक्रांति के दिन बहुत ही शुभ योग बन रहे हैं। तो मकर संक्रांति के इस पावन पर्व पर गाय को ये एक चीज खिला दें, सात पीढ़ी तक बैंक बैलेंस बढ़ता जाएगा। सात पीढ़ी तक पैसों की कमी नहीं होगी। सात पीढ़ी तक आपके घर में धन, वैभव और सुख समृद्धि की बढ़ती हो जाएगी।
दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन गुड़, तिल और लड्डू यानी गुड़ तिल के लड्डू बनाने की प्रथा है। इस दिन खाने की भी प्रथा है, दान करने का भी प्रथा है। लेकिन भूल कर भी आपको गाय को तीन चीजें ना खिलाएं। कौन से? आपको बासी रोटी नहीं खिलाना है, विशेष रूप से ध्यान रखें, बासी रोटी गाय को ना खिलाएं। अगर आपके घर में जैसे कि कोई खाना बच गया है जिसे आपने रख दिया है कल का और उसे आज बिल्कुल ना खिलाएं, ताज़ा भोजन ही आप गाय को खिलाएं और बासी चारा भी ना खिलाएं। दोस्तों, गाय को आप यानी कि प्लास्टिक की चीज़ें, पन्नी वगैरह ध्यान रखें बिल्कुल इस दिन ना खाने पाएँ। इस दिन आप गाय गौ माता को अच्छी तरह से उनकी पूजा आराधना करें मकर संक्रांति के दिन और उन्हें स्वच्छ भोजन खिलाएं। दोस्तों, इस दिन आप एक रोटी तैयार कर लें, शुद्ध आटे की रोटी तैयार कर लें और फिर आप तैयार करने के बाद इस रोटी में थोड़े से गुड़, थोड़े से आप काले तिल, थोड़े से घी रख लें और आप थोड़ी सी मिश्री रख लें और थोड़े से आप इस रोटी में खिचड़ी बना के रख लें। मूंग और दाल, उड़द की और मूंग की दाल की यानी खिचड़ी चावल के साथ बना के इस रोटी में रख लें और फिर आप ले जाकर गायों गौ माता को चुपचाप खिला दें और गौ माता को खिलाते समय उनसे प्रार्थना करें। दोस्तों, सात पीढ़ी तक बैंक बैलेंस बढ़ता चला जाएगा, सात पीढ़ी तक गरीबी नहीं छुएगी और आने वाले कई पीढ़ियों तक धन वैभव और सुख समृद्धि में राज करोगे। तो आपको इस दिन एक रोटी तैयार करके थोड़े से काले तिल, गुड़, थोड़े से आप उसमें खिचड़ी रख दें और गाय को ले जाकर खिला दें। ऐसा करने से लाभ होता है। इस दिन खिचड़ी बनाने की प्रथा है। दोस्तों, इस दिन खिचड़ी बना करके आप गौ माता को आप किसी पात्र में रख लें या फिर रोटी में रख कर भी आप खिला सकते हैं या फिर कटोरी में रखकर आप जरूर खिला दें। गौ माता को इस दिन काले तिल और गुड़ जरूर खिलाएं। घर में सुख समृद्धि तो बढ़ेगी, धन वैभव की कमी भी नहीं होगी और अपार धन संपदा आपके घर में आएगा। बैंक बैलेंस बढ़ता चला जाएगा, माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी और सुख समृद्धि का वास होगा। इस दिन अपने घर का सबसे पहला खुराक यानी जो सबसे पहली रोटी बने वो गौ माता को जरूर खिला दें। दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन गाय को रोटी खिलाने से विशेष लाभ होता है, खासकर तिल और खिचड़ी खिलाने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस दिन खीर वगैरह भी बनाकर जरूर खिला दें यानी कि गौ माता को। और दोस्तों, इस दिन जैसे कि आप कुछ मीठे व्यंजन जरूर बनाएं, मीठे व्यंजन बना करके गौ माता को जरूर खिलाएं, इससे भी विशेष लाभ होता है, इससे भी माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त होती है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा और अधिक से अधिक शेयर करिएगा और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी, जय गौ माता।